कक्षा दसवीं के प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आ चुके हैं कक्षा दसवीं का वार्षिक परीक्षा पेपर गणित। तो देखिएगा विद्यार्थियों, वीडियो को देखिए बिल्कुल लास्ट तक, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए आपका जो mathematics ka paper है इसे पूरा का पूरा हल सहित बताने वाले हैं। तो चलिएगा बिना कुछ देरी के वीडियो को कहते हैं स्टार्ट। लेकिन प्रिय विद्यार्थियों, वीडियो शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने अभी तक इस YouTube channel mister science lover को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब और साथ ही दबा लेना है बेल आइकन घंटी को। तो चलिएगा बिना कुछ देरी के वीडियो को कहते हैं स्टार्ट और आप लोगों के लिए बताते हैं आपका कक्षा 10वीं का वार्षिक परीक्षा पेपर mathematics हल सहित। तो देखिएगा विद्यार्थियों, यहाँ पर आता है सबसे पहले आपका खंड आ। खंड आ में देखिए दोस्तों, आपका पहला प्रश्न दिया गया है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। और इसमें आपका पहला विकल्प लिखा हुआ है, यदि दो संख्याओं का गुणनफल 32 तथा एल सी एम 8 है तब उनका एच सी एफ होगा। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका फर्स्ट नंबर का, जिसमें लिखा है 4। क्या आ जाएगा दोस्तों? 4, इसका सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद आता है आपका दूसरे नंबर का विकल्प, जिसमें लिखा है यदि बहुपद A x square plus B x plus C का ग्राफ पूर्ण रूप से एक्स, एक्स अक्ष के ऊपर या नीचे हो तो बहुपद के शून्यांक होंगे। तो देखिएगा विद्यार्थियों, इसका सही आंसर आ जाएगा आपका डी नंबर में, क्योंकि दोस्तों इनमें से जो आंसर लिखा है वो 1 2 3, इनमें से इसका राइट आंसर कोई नहीं है। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा क्या, कोई शून्यक नहीं है, ये सही आंसर इसका हो जाएगा। और इसके बाद आता है आपका विकल्प नंबर 3। तो देखिएगा विकल्प नंबर 3 में लिखा है रैखिक बहुपद के अधिकतम शून्यांक होंगे। तो इसका सही आंसर आ जाएगा प्रिय, प्रिय विद्यार्थियों 1, ये नंबर में लिखा हुआ है दोस्तों, इसका सही आंसर आपका 1 आ जाएगा। और इसके बाद देखिए आता है इस आपका विकल्प नंबर 4। विकल्प नंबर 4 में लिखा हुआ है रैखिक समीकरण two x plus four y minus twelfth बराबर जीरो में यदि एक्स बराबर टू हो तो वाई का मान होगा। तो देखिए विद्यार्थियों, इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ए। क्या आ जाएगा? ए, इसका सही आंसर आ जाएगा। और इसके बाद आता है आपका विकल्प नंबर 5। क्या आता है? विकल्प नंबर 5 दिया गया है, जिसमें लिखा है द्विघात समीकरण। द्विघात समीकरण x square minus four x plus four बराबर जीरो के विव्युत्पत्तिकरण का मान होगा। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा पांचवें का सी नंबर का, यानी कि इसका सही आंसर आपका 0 हो जाएगा। और इसके बाद आता है आपका छठे नंबर का विकल्प, जिसमें लिखा है ए अनुपात पी, ए अनुपात पी दस सात चार खाली स्थान का दसवां पद है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका डी नंबर का, जिसमें माइनस सत्रह लिखा हुआ है, इसका सही आंसर हो जाएगा।
तो देखिएगा विद्यार्थियों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर हुआ आपका प्रश्न क्रमांक एक, जिसमें थे खाली सही विकल्प को चुनकर आपको लिखना था। तो देखिए ये सभी आंसर हमने आप लोगों के लिए बता दिए हैं दोस्तों, यदि आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट एक बार में ले सकते हो। और दोस्तों इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक दो। तो देखिएगा विद्यार्थियों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक दो है जो इसमें लिखा हुआ है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। और इसमें आपका पहला रिक्त स्थान लिखा हुआ है बहुपद टू एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस नौ में शून्य अंकों का गुणनफल खाली स्थान होगा। तो देखिएगा विद्यार्थियों, इसका आंसर आपको किस प्रकार से लिख लेना है, आपको देख लेना है। तो देखिए इसके लिए आपको माइनस माइनस नौ लिखना है और नीचे दो लिखा देना है। क्या? माइनस नाइन बटे टू, इस प्रकार से इसका सही आंसर आपको लिख लेना है। इसके बाद आता है आपका दूसरे नंबर का। तो दूसरे नंबर में लिखा है दो समीकरण में एक चर का विलोप करके जोड़कर या घटाकर हल करने की विधि खाली स्थान कहलाती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों आपका फर्स्ट पार्ट में दिया गया है, कौन सी विधि है दोस्तों? विलोपन विधि। आपको इस प्रकार से देखिए इसका आंसर लिख लेना है, विलोपन, विलोपन विधि आपको इस प्रकार से लिख लेना है। तो देखिए ये हो जाएगा इसका सही आंसर। इसके बाद आता है आपका तीसरे नंबर का। तीसरे नंबर में लिखा है द्विघात समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो का व्युत्पत्तिकरण हो है, खाली स्थान है। तो इसका दोस्तों आपका सही आंसर आ जाएगा, आपको देखिए इस प्रकार से लिख लेना है B square minus four A C, क्या आ जाएगा? B square minus four A C. इसके बाद आता है आपका चौथे नंबर का रिक्त स्थान, जिसमें लिखा है यदि A B C A P में है तब बी का ए और सी का खाली स्थान है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों आपका क्या? समांतर माध्यम। क्या आ जाएगा? समांतर माध्यम। माध्यम दोस्तों आपको इस प्रकार से लिख लेना है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। और देखिएगा इसके बाद आता है आपका रिक्त स्थान नंबर पाँच, जिसमें लिखा है सभी वर्ग खाली स्थान होते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका क्या? इसका सही आंसर आ जाएगा आपका समरूप। क्या होते हैं दोस्तों? सही सभी वर्ग क्या होते हैं? समरूप होते हैं। और इसके बाद आता है आपका छठे नंबर का, जिसमें लिखा है समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा को खाली स्थान कहते हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका कर्ण। क्या आ जाएगा दोस्तों? कर्ण। समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा जो होती है उसे हम कर्ण कहते हैं। तो आशा कहते हैं दोस्तों ये भी रिक्त स्थान आपकी समझ में आ चुका होगा। इसके बाद देखिए आता है आपका रिक्त स्थान नंबर सात, जिसमें लिखा है यदि एक बिंदु का y निर्देश जीरो है तब वह खाली स्थान अक्ष पर स्थित होगा। तो देखिएगा इसका सही आंसर आ जाएगा आपका x माइनस अक्ष। क्या आ जाएगा? X माइनस अक्ष इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए ये हुआ आपका प्रश्न क्रमांक दो, जिसमें थे आपके रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले हम आप लोगों के लिए एक बात क्लियर कह दें कि ये जो पेपर हम आप लोगों के लिए बता रहे हैं यह एक मॉडल पेपर है। हाँ दोस्तों, यह एक मॉडल पेपर है, आप लोग इस पेपर को ओरिजिनल पेपर समझने की भूल ना करें। दोस्तों मॉडल पेपर है, इसमें से कई सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में से पूछे जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप लोगों के लिए एक बात और क्लियर कह दें कि आप लोग यूट्यूब पर कहीं पर भी देखें, आपको कहीं पर भी ओरिजिनल पेपर नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये तो आप भी जानते हो कि बोर्ड परीक्षा है, इसका पेपर कभी लीक नहीं होता है। अब दोस्तों यदि आपको लगता है कि ये ये जो इतना हमने दोस्तों आप लोगों के लिए बता दिया है, इतने में दोस्तों यदि आपको कुछ समझ में आया हो और अच्छा लगा हो तो वीडियो में आगे भी देखिए दोस्तों, क्योंकि इस ये जो पेपर मॉडल हम बता रहे हैं आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है और इसमें से कई सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में से पूछे जाएंगे। तो चलिए इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो देखिए इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक तीन। तो देखिए प्रश्न क्रमांक तीन में लिखा हुआ है सही जोड़ी बनाइए। देखिए अब विद्यार्थियों, इसमें आपकी पहली जोड़ी दी गई है जिसमें लिखा है साइन साठ डिग्री। तो इसका मिलान हो जाएगा दोस्तों आपका कहाँ पर, सी नंबर में इसका मिलान हो जाएगा, जहाँ पर लिखा है कैरी तीन बटे टू। और इसके बाद आता है दूसरे नंबर की जोड़ी जिसमें लिखा है एक प्लस टेन स्क्वायर थीटा, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका डी नंबर में, जहाँ पर लिखा है सेक स्क्वायर थीटा। इसके बाद आती है आपकी तीसरे नंबर की जोड़ी जिसमें लिखा है सेक स्क्वायर थीटा माइनस एक, तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ई नंबर में, जहाँ पर लिखा है टेन स्क्वायर थीटा। इसके बाद आती है आपकी जोड़ी नंबर चार, तो जोड़ी नंबर चार में लिखा है कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस एक, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका एफ नंबर में। देखिए तो एफ नंबर में आप लोग देख लीजिए क्या लिखा है, कॉट स्क्वायर थीटा यहाँ पर लिखा हुआ है। और इसके बाद आती है आपकी जोड़ी नंबर पाँच, तो देखिएगा जोड़ी नंबर पाँच में लिखा है two tan theta cot theta, तो इसका मिलान हो जाएगा आपका ए नंबर में, इसका मिलान हो जाएगा। और इसके बाद आती है छठे नंबर में जिसमें लिखा है साइन स्क्वायर साइन स्क्वायर पच्चीस डिग्री प्लस कॉस स्क्वायर पच्चीस डिग्री। तो देखिए इसका मिलान आपका, देखिए दोस्तों देख सकते हो यही बचा है, तो इसमें इसका मिलान हो जाएगा। तो दोस्तों आशा कहते हैं कि आपको सही जोड़ी अच्छी तरीके से समझ में आ चुकी होंगी। देखिए दोस्तों आप लोग यहाँ से देख सकते हो कि किस प्रकार से आपको अपनी सही जोड़ी मिलाना है। इसे हटा दे रहे हैं दोस्तों, तो देखिए अब आप लोग देख सकते हो कि किस प्रकार से आपकी सही जोड़ी मिलाई गई है।
चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर, यानी कि प्रश्न क्रमांक चार की ओर। तो देखिएगा यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक चार लिखा हुआ है। तो इसमें लिखा हुआ है एक बा एक शब्द वाक्य में उत्तर लिखिए। तो देखिए इसमें आपका पहला प्रश्न लिखा हुआ है, यदि यदि ए एवं बी दो प्राकृतिक संख्याएं हैं तब उनके एच सी एफ एवं एल सी एम में क्या संबंध है। तो देखिएगा इसका सही आंसर आ जाएगा आपका क्या, आपको देखिए दोस्तों ध्यान से देखना है किस प्रकार से लिखना है लिखना है। सबसे पहले दोस्तों आपको लिखना है H H C H C F H C F कोष्टक आपको लगा लेना है और फिर आपको बी लिख लेना है और फिर इस प्रकार से लिख देना है। और यहाँ पर आपको गुणा का निशान लगाकर आपको इसी में लिखना है दोस्तों क्या, L C L C M, फिर आपको कोष्टक लगा लेना है और आपको ए बी लिख देना है और कोष्टक, और इसके बराबर में आपको दोस्तों क्या लिखना है, ए गुणे बी, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों देखिए आपको किस प्रकार से लिखना है, ए सी एफ कोष्टक ए बी कोष्टक बंद गुणे एल सी एम कोष्टक ए बी बराबर ए गुणे बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न, यानी कि जिसमें लिखा है बिंदु बिंदु ए तीन चार की मूल बिंदु से दूरी क्या होगी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों पाँच। और इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा है एक वृत्त में एक वृत्त की कितनी समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों क्या, दो। क्या कितनी हो सकती हैं, दो। और इस और इसके बाद आता है आपका इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक चार, जिसमें लिखा है गिल्ली डंडा खेलने में गिल्ली किसकी संयुक्त आकृति है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा दोस्तों क्या, दो शंकु की। क्या, दो दो शंकु की आकृति है, दो शंकु दो शंकु की एवं एक बेलन की। क्या दोस्तों, दो शंकु की एवं एक बेलन की आकृति है। और इसके बाद आता है आपका पांचवें नंबर का प्रश्न, जिसमें लिखा है आर त्रिज्या वाले बेलन का आयतन का सूत्र लिखिए। तो इसमें आपको लिख लेना है, देखिए दोस्तों इसका सूत्र आपको लिख लेना है पाई आर स्क्वायर और एच, और फिर इसमें आपको लिख लेना है जहां जहां एच बेलन की ऊंचाई क्या है दोस्तों? पाई आर स्क्वायर एच, और एच क्या है? जहां एच बेलन की ऊंचाई है। और इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक छः, जिसमें लिखा है सर्वाधिक बारंबारता वाला वर्ग क्या कहलाता है। तो देखिए इसका सही आंसर आ जाएगा बहुलक। क्या आ जाएगा? बहुलक वर्ग। क्या आ जाएगा? बहुलक वर्ग, इसका सही आंसर आ जाएगा। और इसके बाद आता है सातवें नंबर का, जिसमें लिखा है एक असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका शून्य। क्या आ जाएगा? शून्य। तो देखिए ये हुआ आपका प्रश्न क्रमांक चार, जिसमें थे एक शब्द एक वाक्य में उत्तर लिखिए। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक पाँच, जिसमें दिया गया है सत्य असत्य बताइए। चलिए तो ये भी हम आप लोगों के लिए बता दे रहे हैं। तो देखिएगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर आपका पहला प्रश्न लिखा हुआ है सत्य, सॉरी पांचवें नंबर का प्रश्न लिखा हुआ है, जिसमें लिखा है सत्य असत्य बताइए। तो इसमें आपका पहला प्रश्न लिखा हुआ है प्रत्येक भाज्य संख्या का, प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। तो ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल किया जा सकता है। इसके बाद दूसरे नंबर में लिखा हुआ है, जिसमें लिखा है वृत्त के दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को छेदक रेखा कहते हैं। तो इसका भी दोस्तों ये भी आपका राइट आंसर यानी कि सत्य हो जाएगा। इसके बाद आता है तीसरे नंबर का, जिसमें लिखा हुआ है आर त्रिज्या वाले वृत्त की परिधि टू पाई आर होती है। तो ये भी दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद आता है चौथे नंबर का, जिसमें लिखा है एक लिपि वर्ष में बावन सप्ताह होते हैं। तो देखिए एक लिपि वर्ष, एक लीप वर्ष में बावन सप्ताह होते हैं। तो ये आपका हो जाएगा क्या दोस्तों? गलत, यानी कि दोस्तों चौथे नंबर का आपका गलत हो जाएगा। और इसके बाद आता है पांचवें नंबर का, जिसमें लिखा है आंकड़ों का माध्यम ज्ञात करने का, करने का सूत्र L sigma F one U sig बटे बटे सिग्मा एफ वन गुणे एच। देखिए ये आपका सूत्र लिखा हुआ है, तो ये भी ये दोस्तों गलत लिखा हुआ है, इसलिए ये गलत हो जाएगा। इसके बाद आता है दोस्तों आपका छठे नंबर का, क्या आता है दोस्तों? छठे नंबर का सत्ता सत्य, जिसमें लिखा है केंद्र पर कोण, केंद्र पर थीटा कोण बनाने वाले चाप में चाप की लंबाई का सूत्र थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री गुणे पाई आर होता है। तो बिल्कुल दोस्तों इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सत्य, बिल्कुल राइट इसका सही आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये होगा आपका प्रश्न क्रमांक पाँच। और दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमने आप लोगों के लिए प्रश्न क्रमांक एक से प्रश्न क्रमांक पाँच तक का संपूर्ण हल बता दिया है। यानी कि आप लोगों के लिए आपके गणित सब्जेक्ट के बत्तीस अंक के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हल सहित बता दिए हैं। तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए, इन्हें पढ़ लीजिए दोस्तों, क्योंकि ये आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं।
दोस्तों, इससे आगे का पार्ट टू हम आप लोगों के लिए बहुत ही जल्द अपलोड करने वाले हैं। यदि आपको पार्ट टू की ज़रूरत है, दोस्तों हम मॉडल पेपर बताते हैं, ओरिजिनल नहीं बताते हैं, इसलिए दोस्तों हम पार्ट टू भी डालेंगे तो वो भी मॉडल डालेंगे। यदि आपको पार्ट टू की ज़रूरत है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।